नमस्कार दोस्तों, आज हम जिस चीज़ के बारे में बता रहे हैं वो है शत्रु बाधा। यानी कि अगर आप घोर संकट में पड़े हुए हैं, चारों तरफ से आपका शत्रु ही शत्रु है, आप विजय अगर उस पर प्राप्त करना चाहते हैं तो ये साधना कर सकते हैं, इससे आपको ज़बरदस्त फ़ायदा मिलेगा। अगर आप कोर्ट कचहरी ये सब का चक्कर लगा रहे हैं, अगर शत्रु पे विजय प्राप्त करना चाहते हैं तो इस साधना को करके इस शत्रु पर विजय प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, ये साधना ज़्यादा कठिन नहीं है, लेकिन हाँ, ये करना थोड़ा हर एक आदमी के लिए मुश्किल होता है। ये साधना ग्यारह दिनों के लिए है और ये है सुदर्शन चक्र साधना, जो कि जन्माष्टमी आ रहा है और जन्माष्टमी में आप इस चीज़ को कर सकते हैं या आप किसी भी शुक्रवार को इसको कर सकते हैं, इससे आपको ज़बरदस्त फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों, इसमें करना क्या है, आपको सुदर्शन चक्र साधना में ये आप जन्माष्टमी की रात में अगर करते हैं तो इसका है कि दो से तीन दिन, यानी कि साधना खत्म होने के दो से तीन दिन में इसका फ़ायदा मिल जाएगा। नहीं तो आप कभी भी शुक्ल पक्ष को शुक्रवार से ये साधना कर सकते हैं। जिनकी कुंडली में शुक्र उच्च का है, ये साधना अगर करते हैं तो इसमें उनके शरीर पर एक चमक भी आएगा, जिससे कि वो किसी भी शत्रु या किसी भी दुश्मन के आगे जाएंगे तो उससे परास्त होने का, परास्त करने का उनमें क्षमता रहेगा। दोस्तों, ये साधना आपको शाम को करना है। इस साधना के लिए आपको रात्रि में आपको ग्यारह बजे आपको एक चौकी लेना है या आप कुछ चौक चकुर टाइप का आप ले सकते हैं, उसमें श्रीयंत्र बना लीजिए और उस पे सुदर्शन चक्र, एक सुदर्शन चक्र आपको मार्केट में मिल जाएगा, किसी पूजे पाठ के दुकान में मिल जाएगा, आप या आप ऑनलाइन सर्च कर सकते हैं। वहाँ से सुदर्शन चक्र खरीद लें और सुदर्शन चक्र को वहाँ पर स्वास्तिक बनाकर, स्वास्तिक जो बनाना है वो लाल सिंदूर से बना सकते हैं या लाल जो रोड़ी चंदन आता है उससे बना सकते हैं और उस पर उस सुदर्शन चक्र को स्थापित करना है। और ग्यारह बजे रात को आपको उजला कपड़ा धारण करना है और उजला कपड़ा धारण करने के बाद आपको पूरब की दिशा में बैठकर कुश के आसनी पर, अगर कुश का नहीं है तो ऊन का आसनी ले सकते हैं या सूती कपड़ा, कोई भी सूती कपड़ा का आसनी ले सकते हैं, लेकिन वो सफ़ेद होना चाहिए। सफ़ेद पे बैठकर सुदर्शन चक्र आगे में रहना चाहिए, उस पे पंचोपचार जो पूजा होता है, धूप दीप नैवेद्य उनको चढ़ाना है। आप ये पूजे वाले घर में भी कर सकते हैं या जिस घर में आपके ओनर रहते हैं उस घर में आप इसकी स्थापना या पूजा कर सकते हैं। दोस्तों, ये पूजा ग्यारह दिन का होता है। अब ग्यारह रा, बजे रात के बाद आपको वहाँ पे बैठना है और एक माला जो स्फटिक का माला होगा या उजला कलर का कोई भी माला ले सकते हैं, मोती, कोई मोती का भी अगर माला अगर मार्केट में मिलता है तो वो भी ले सकते हैं। उजला कलर का माला होना चाहिए। और जो मंत्र का प्रयोग करना है वो मंत्र है ओम सुदर्शन चक्राय मम सर्व कार्य विजयम देही देही ओम फट। दोस्तों, इस मंत्र का आपको 108 बार प्रयोग करना है एक रात में, और ये 11 रात तक आपको करना है। इस मंत्र के इस साधना के दौरान आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना होगा और मांस मछली ये सब आपको त्यागना पड़ेगा। और इसमें और कुछ सावधानी है कि इस जो ये प्रोसेस होगा उसमें घर के अलावा कोई आदमी इस चीज़ के बारे में नहीं जानता हो। पूजा उपरांत ख़त्म होने के बाद आप सुदर्शन जो चक्र है उसे घर के चारों दिशाओं में घूमकर किसी बीच, मतलब कि घर के मिडिल में आ, आप रख सकते हैं। अगर आप शहर में रहते हैं तो आप इसे छत पे रख सकते हैं। दोस्तों, उसके बाद जो माला बचेगा और वहाँ का जो पूजा का जो सामान है जहाँ से आपने होम इत्यादि किया है, उस सामान को किसी बहते हुए नदी में प्रभावित कर दें। दोस्तों, इससे ज़बरदस्त फ़ायदा मिलेगा आपके ज़िंदगी में। आपका कोई भी रुका हुआ काम, जिस चाहे आपका दुश्मन हो, जि, जिसने उस काम को रोक दिया हो, चाहे ये भूमि का प्रॉब्लम है, कुछ भी हो, ये सफल हो जाएगा। दोस्तों, इस पूजा के प्रोसेस में अगर करने में कोई कठिनाई होता है, अगर इसके
क्या आप कर्म करके थक चुके हैं या बुरी से बुरी समस्या में फंसे हुए हैं? जिंदगी की हर समस्या के समाधान के लिए हमारे पंडित जी आपके साथ हैं। अगर आपको अपनी कुंडली, हैंड एनालिसिस या वास्तु की कोई भी समस्या है तो आप कॉल कर सकते हैं। आपसे ली गई राशि हम गरीबों की मदद के लिए आपके सामने लगाते हैं, जो कि चैनल में आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।